इसकी है जो दिवाइसेस हैं जो रौटर और सुचिज है उनके परे मैन आज पाँ ठीदेगा सबस्क्राइब है सिस्कों के जो डिवाइसेस है इस पके जो रौटर से हैं ठीआ और उनको कमपैरिजन को दो सबसे पहले चीज किया है कि इसका फॉर्म फेक्टर जानते हैं यानि कि फिजिकल एपेरेंस कैसा दिखाई देता है तो उसे कहते हैं फॉर्म फेक्टर के हिसाब से इसको के राउटर्स को रैक में बाउट करते हैं तो हमारे पास इसकी सबसे इसे बाटा गया है जैसे वन आर्यू ठीक है यहाँ पर आर्यू का मतलब है रैक यहाँ पर आर्यू कि अपर इसकी अपर आप आपके वोई से ना थोड़ा इसे बीच में ब्रेक में से ना लो और है ऐसे वो रही है आपके वोई से आप हेड़फोन वेगरे कुछ यूज कर रहे हूं कैसा है आप सही आरी है वाच अभी आ रही है बट बीच में ना इसे लो हो जाती एकदम एक-दो वर्ड में अच्छा नि मैंने तो यूज किया हूँ है अब सही है अब तो आ रही है था था नियुक्त प्रक्टर की सबसे जो राउटर होते हैं ठीक है उनको रैक में लगाए जाते हैं तो वन यू तू यू थी यू पोर यू इस तरह से राउटर निलता है तो रैक जू का मतलब है सिंगल रैक षप्रेस ठीक है तो उसकी जो मोटाई होगे वो क्या होगी तो उसके बाद अकर वू कर दिया है तो उसके बाद האल कर दिया यू कर दिया तो निलीशचों की गार razor चाहां तो explained अच्छ Tuesday line यह आप देख रहा है फस्ट वाला राउटर जो रहे हैं यह दोनों क्या है वन यू वाले और यह 2 यू उप यह 3 यू पर समझ रहे हो कि जैसे जैसे उसके मोटाइब बढ़ दी है उसके जो राक की जो पटिति है वह बढ़ेगा तो तो अभी जैसे आप देख सकते यह बाला जो राउटर यह बनियो बाटा थीक है और आपको देखाते हैं यह सब बनियो राउटर है पत्रे वाले आपको देखाते हैं पहला सब बड़ा राउटर जिखें कि यह आप देखरों इसके मोटाई उससे डबल हो गई है यह एक की जगे दो इसके दो बन जाएगे और यह सिंगल ही रहुत तो यह तो यह तो यह वाला है इसी तरह से कि यह और बढ़ा है समद्रें ऐसे कर कि जो है क्रैक की जो स्क्रीश से बोल लेते हैं कि वापको दिखाते हैं कि राउटर का राएक देखा ही कैसे देता है जो राउटर लगाते हैं वो राएक में इस तरीकी से लगते है अदे अमार। कि राउटर उल है यो देऊं हां धयर है यह टाउटर वाल लंटम इस प्रकोली इतना हसे जो है आपका बन्त एक इतना स्पेस है और अब देखो इस रैक में देखो इस में देखो जादे स्पेस ले रहेंगे देखराई आप तो इस यह जो आपके यह होते है ना बीच में यह नट बोल्ड कस रहे हैं यहां पर लिखा होता है वन यू तू यू रैक के ऊपर और इसको पास से देखोगे ना आपको अपर इन ये प्रपास है अब बोल्ड कर सbersनांद इनर कर के ड्रू गे कर से हैं दो कर से ए किस में ये मैं ये और गर इंह ये जाल म يक 150 तो यह लग जयाना इसको पर दिखाने में लिखता है इसने लिखता है तो रैक समझ रहे हो आप यह देखो यह देख रहे हैं अब यह साइड में आप लो देख रहे हैं नहीं आरे हैं जैसे में ओन स्ट इसे पर्चेस में के लिखता है इसके लिखाल में यह आपकित के साथ आते हैं कि इस में प्रक्राइब आपके साइड में इस तरह से लगाए रवाटर है स्काइब आपने यह से लगा घी और इसको के सिसे को कसना पड़के ये मरिया कि भी किट्थिना है կह मॉरिम ढुटीपल यह साइड से लग रहे हैं एक साइड यह लगा है सबस्केश के ठीक है तो एक होता है सर्वर को लगाने के लिए उसे कहते हैं रेल इसे कहते हैं रेल ठीक है रेल से फाइदा क्या होता है साइड में आप यहां पर देख रहे हो आप के उकड़ देख रहे और पूरा बाउंट हो जाते हैं इसी कहते हैं रहे रेल मौन पर इने यह इसकी है यह आपकी किट आ जी है यह देक रहे है है समझाए इस तरीके से हम लोग सर्वर को माउंट कर सकते हैं एक आपने रैक करी था ठीक है रैक में यह रेल लगाई और उसके बाद यह आपके राउटर लगाई यह आप जो देख रहे हो ना पूरा देखो एक यह पूरा एक ही आपने कुरी किट जो है इसके अंदर पसा यह पिजथ 2505 राउटर है कि पूरा एक ही राउटर है और इसी राउटर के अंदर एक डो तीन चार पांश है पांश स्लोट में पूरे पूरे ही इसके अंदर जो है अंबने लगा रहते है ठीक है यह यह आपका दिखाए फांश तो यह हो गए और एक ही हो घे इतना यह इसकी पूरी किटा साइड में लगाने के और यह इस तरीके से आप इसे पाउंट करके काम आज़ाए तो भी लगाना पढ़ गए आपको तो इसलिए बता रहा है कर दो यह चाहिए सब्सक्राइब करके यह साइड में रहो है सबस्क्राइब भी तो इसलिए थाय जाए है उसी तरह से सारी यह रेखो यह जो यह ब्लेट में वी ब्लेट्स दौए यह इसाडर लगा है खिक हाँ ? त्यान हें यह ब्लेड सर्वर इए जडाल रेखां? फिर प्लेड सर्वर यह ब्लेड सर्वर खिक हाँ ? तो आप देखो Router दो तरगे होती है एक होते है Modular एक होते है non-modular तो Router जो है इसको classified कर सकते हैं अब दो पार्ट है ठीक है fix router non modular होते है Modular router जो होते है वो Slots बने होते हैं और उनमें से Module इनको आप अटा भी सकते हैं लगा भी सकते हैं तो modular non-modular non-modular fix हो गया router देखो fix router are just like branded PC where the modification of the interfaces is not possible ठीक है X Slayer routers are example of the fix router except 1600 1700 series कहने का मतलब यह है कि जो routers जिनमें slot fix होते हैं ठीक है वो आपके fix router होगे और जिसमें slot change हो जाएंगे या बदल सकते हैं slots को ठीक है उनको मोडुल होते हैं modular router is just like a simple PC where modification of the interface is possible and distribution and four layered routers are example of modular router अब आपको layer बताएंगे three layer architecture उसके बाद आपको समझ में आएगा कि access layer क्या होता है और distribution layer क्या होता है ठीक है तो modular और non-modular यह दो category यह होते हैं modular जो होते हैं उसमें interface को लगा सकते हैं अटा सकते हैं एक्जांपल बताते हैं यह देखो उपर देख रहे हैं आप डाइग्रम इसमें card निकाल रखें यह देखें तो यह modular है जिसमें card नहीं निकल सकते fix हैं फिक्स हैं थीक है और non-modular पिक्स राउटर हैं इसमें देख जाएंगा है कि यह देख यह राउटर है कैसे परचानोंगे modular और non-modular हैं बताओ यह कौन सा है एदेखें अब डेखने वे पेंच लगे वाए इस कारड को निखाल सते हैं ये भी निखाल से पिक्स राउटर भी दिखाता हूं यह यह भी मॉड़ल है फिक्स दिखाता है पच्छी सो तीर है यह देख रहो आप बताओ यह मॉड़ेलर है नॉन मॉड़ेल हरा वाताओ देख हर बताओ पिक्स धी सई यह देख इस फिक्सित इस इंडर्फेश निकालने सकते है थिए फिक्सिस यह तो इसफिक्सिंट ठीक है अब आपको देखो दिखाते हूं मॉडूलर देखरें है यह मोडूलर है यह नॉन मॉडूलर है यह नॉन मॉडूलर है यह नॉन मॉडूलर का कैसे बता लगा है वो ट्रेज निकल सकते हैं मुझका यह देखो यह देख रहा है यह बाहर निकल जाए अब बताओ इस राउटर को देखते बताओं मॉडूलर है यह नॉन मॉडूलर है यह नॉन मॉडूलर है यह नॉन मॉडूलर है तो तो थोड़ा स्पूट कमें दिखाए दे रहा है दिखाए दे रहा है हाँ अब देखो यह राउटर सामने देख रहे हो बहुत आप मॉडुलर है नौन मॉडुलर है नौन सब्सक्राइए अब जितने राउटर आपको दिखाए देंगे वो सारे मॉडुलर ही होगे टिके बास समजा है अब अब नौन मडुलर ही बन रहे हैं तो आफ vapor यह सामने आप राउटर देख रहे हो अब इसमें इंटर्फेस में आपको बतांब किसे नांप इंटर्फेस काolina इंटर्फेस का मतलब है इसके सबसे पहले हम दिखेंगे कि राउटर को मैनेज कैसे कर सकते हैं राउटर को मैनेज करने के लिए होता है कंसूल पोर्ट तो आप देख रहे हैं यहां लिखा है कंसूल ठीक है यह देख रहे हैं आप यह कंसूल पोर्ट तो इस पर लिखा होगा कंसूल राउटर में इस तरह का पोर्टों का आरजी पूपर देख रहे हैं दूसरा एक टू नाइन से क्यों सिरीज का राउटर है यह देख इस पर लिखा है कंसूल अलग से पोर्ट बना तो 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 यह राउटर को एक्सेस कर सकते हैं आएगी और PC में लग जाए तो इस तरह की जो केबल होती है उसे कहते हैं Serial Cable यह Consol आपकी केबल होती है Serial नहीं होती है यह Consol Cable होती है Consol Cable आपको दिखाते हैं कैसे होती है यह देख रहे हैं यह देख रहे हैं आप कि यहां से देखो इसको और मुझे बताओ कि इसमें कौन सा पॉर्ट है कि आर्जे पॉर्टिफाइब एक तरफ और दूसरी साइड क्या है दूसरी साइड एक पॉर्ट है नाम क्या है आपने कुछ तो नाम बताया था उसका याद नहीं यह जो पॉर्ट है यह कॉम पॉर्ट है यह कौन सा पॉर्ट है कॉम पॉर्ट है इसे सीरियल पॉर्ट भी कहते हैं इसे पहले पॉर्ट लगाई जाते थे इस पॉर्ट से तो यह सीरियल पॉर्ट है अब देखो क्या है कि आप इस तरह के पॉर्ट जो है वह आना बंद हो गए सब्सक्राइब करें कि कि लिग में एक सब्सक्राइब करें दिखा है इस तória घcom इसमें लग जाएगा और यहां से यूस्बी पोर्ट निकलेगा इसमें लगेगा और यहां से यूस्बी पोर्ट में चला जाएगा यह पीसी में लग जाएगा क्योंकि पीसी भी डारेक्ट तो लगा नहीं सकते हैं इस तरह हैं तो इस तरह का दिखाय देता है इधर यूस्बी लग जाएगा और इधर यूस्बी लग जाएगा तो यह इसको इस तरह से लगा जाएगा यह देख यह हमारी कंसुल के बल यह थर से यहां पे लग गई इसमें यह देख और यहां से आपका यह ज़िपोट लग जाएगा यह जाएगा गली यह यह ज़िए यह जो यह झाल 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 पर आउटर में एक वैन इंटरफेस होता है तो वैन इंटरफेस में अलग-अलग टाइप के कार्ड लगाए जाएं तो यहाँ पर आप देख रहे हों यह सारे वैन इंटरफेस हैं यह देख देखा यह काड देख रहे हैं यह डबलू आइञेस काड यह डबू आइजी कार लें पिसका नाम डबलू आइख कर और यह डबू अईख कार्ड यह्री इस कोड़ भी गैसमाट सीरियल ठीक है वो भी सीरियल पोक्राइए सॉमाइड निया इसमें दो साथ लगा सकते हैं इसमें तो देखो सिंगल है इसमें आप देख रहे हो सिंगल है और सिंगल है इसमें देख रहे हो डबल है तो यह बड़ा था और यह चोटा है उसे कहता है स्मार्ट सीरियल चीक है और लगेगा कहां पर यहां पर बताओ इसका नाम बताओ कि अधियर आएगा स्मार्ट सीरियल है कि यह दुख वीडियेशल टू काड़ है यह यह भी वैन इंटर्फिस काड़ है इंटरनेट कनेक्ट करने के लिए ठीक है तो जो डारेक्ट जो डीएसल जो होता है ना उसका बाहर इसमें आजाता है इंटर्फिस काड़ है तो मॉडम की फिर जरूत नहीं पड़ेगी आपको यह डारेक्ट कनेक्ट करने के लिए कि यह भी देखो वह यह आपको मैं इंटर्फिस काड़ है यह भी डारेक्ट जो है आपका इंटरनेट कनेक्ट करने के लिए है ठीक है एस एच टी एसल है ठीक है क्राओ करें है थे वह आपका था ड्फित यादि यह देखो यह देखो फिक सब्सक्राइब आपके पटायों शीयचों शीयचिजल जेशते मॉ inappropri टाइप डीवाइस तो मैंने यह बाटन में डारेक्ट जो है यह सीधा आपका जो कनेक्शन है यहां पर आपके लग जाएगा यह T1 लाइन डारेक्ट आपके लिए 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 इस तरह से बहुत सारे आपके होते हैं कि टी वन लाइन क्या है टी थी लाइन का है तुब यह बीडिवन लाइन के लिए अधिक ती वन डी त्यू सी अस्यूप तो अलग अलग टाइब के हैं यह ठीक है अधिक है यह देखवा का पताते हैं उपको कि आप देख रहे हों कि देखवा हमारा क्या होता है जो राउटर होता है यह राउटर है और हमारे पास लाइन आई है यह लाइन आई है तो लीज लाइन जब आती है उसके लिए डिवाइस होती है CSU-DSU या तो CSU-DSU इसके अंदर ही inbuilt कर लेंगे हैं जो हमने card बता है अगर हमारे पास वाला card नहीं है तो हमको ये modem लगाना पड़ेगा ये देख रहे हो नहीं तो हमें वोई वाला card लगाना पड़ेगा समझ रहे हैं मरी बात को अगर आपके पास वाला card नहीं है तो आपको इस device को लगाना पड़ेगा नहीं तो आपको क्या करना पड़ेगा अलग से modem से CSU-DSU modem से वायर जा रहा है ये को V35 V.35 और ये serial port में जाके लग रहे है जो serial port अभी मैंने आपको दिखाया था बड़े वाला एक तो smart serial था एक बड़े वाला था जो बड़े वाला दिखाया था वो ये दिखाते हैं वो कौन सा था serial port ये वाला ये है इसमें लगी है वो cable और वो cable कौन सी है V.35 के लिए उसके लिए जो यूज होती है V.35 के बड़े ये देख़़गा ये देख रहे हैं आप cable ये देख़़गा तो इसमें देख़़गा smart serial है उसकी जगह आपका बड़ी वाली serial port होगा ठीक है एक साइड ऐसी लगेगी दूसरी साइड जो है वो ऐसे लगेगी तो ये अलेग अलेग टाइप की के बलाती है कि ये ये सब भी 35 के बले इसमें क्या होता है एक साइड मेल कनेक्टर होता है एक साइड फीमेल कनेक्टर होता है ठीक है एक साइड फीमेल कनेक्टर होता है थीक है इस तरह की गयूंध में हाती है अल्ग में येवन ये वाली में eabble है जिसकी मैं बात कर रहा था जो क्याई पर लगी थी यह कहां जाएगा यह वाला हिस्सा यह यह बढ़ा वाला ध की यसरील प्रॉर्ट के अंदर जाएगा और इस साइट से सक्था जो का मार्णा नौ तक भावtt यह आपकी female to serial पूट के बले है यह एक ही है वाली यह वाली भी यूज़ कर सकते हैं यह स्मार्ट serial में यूज़ करोगे आपके बले है इस साइड आपके modern में जाएगा और इस साइड आपके प्राउट है ठीक है यह सब्सक्राइब इस तरह है यह आपकी दूसरी है यह मेल है ठीक है और यह आपकी female है यह वाली तो वह डिपेंड करेगा modern में किस तरह की पिन्स है ठीक है उसी हिसाब से रूट कनेक्टर यूज़ कर सकते हैं दोनों तरह की आती है तो जो भी आप suitable है आपको यूज़ करने हैं ठीक है बात समझ आ गई यह हुतलिया यह वैं कनेक्शन के लिए होती है एक होती है आरेस 232 आरेस 232 होती है यह देखो यह सीरियल के लिए होती है यह आप मॉनिटर में यूज़ करते हैं तो इसे कहते है आरेस 232 के वह पर एक है कि आपकी मॉनिटर वाली भी होती है वह यह यूज़ करते हैं तो थीक है यह आरेस 232 के वालता है ठीक है तो सीरियल पूर्ट यह मॉडूल है पूरा है यह देखो सीरियल पूर्ट का पूरा मॉडूल है इसे कहते हैं मॉडूल इसे क्या कहते हैं मॉडूल इसमें देखो पकड़ने का भी यहां पर एक हत्ता टाइप का बना हुए ठीक है यह सीरियल मॉडूल है अब इसमें कितनी सीरियल लगे में बता सकते हैं चार सीरियल और सीरियल जब भी स्टार्ट होता है उसका नंबर होता है 0 1 2 3 तो 0 से स्टार्ट होता है जीरो 1 2 3 अब देखो ये वाला जो पूरा पोर्ट है ये पूरा जो मॉडूल है इसका नाम क्या रखा हुए देखो सीरियल 4A और सीरियल 4A समझा लेकिन ये पूरा एक मॉडूल है इसलिए इसका नाम ये शिरियल 4A स लेकिन अगर मैं कहता हूँ ये सिंगल वालक अगर रहेगा तो उसका क्या नाम हो तो देखो यह सिंगल वाला है इसका नाम है WIC1T बहुत समझाई WIC1T का मतलब यह है कि एक छोटा पोर्ट ठीक है यह पूरा मॉडूल नहीं है जब कि यह क्या है एक छोटा कार्ड है यह मॉडूल नहीं है बलकि एक कार्ड है वैन इंटरफेस पोर्ट पे लग जाएगा ठीक है यह वाला आपका सीरियल पोर्ट होता है यह वाला स्मार्ट सीरियल होता है दोनों में डिफरेंस पता लग जया Microsoft पोर्ट दिखाय दिया राउटर को कन्फिगर करने के लिए राउटर को अगर हम आउटसाइट से कन्फिगर कर सकते हैं ठीक है remotely configure करेंगे उसके लिए port और होता है जिसे कहते हैं AUX port या auxiliary port क्या कहते हैं इसको AUX port या auxiliary ठीक है या auxiliary port auxiliary port is used to connect the model to the router auxiliary port से आप क्या connect कर सकते हैं modern connect कर सकते हैं और remote location से connection बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं ठीक है बास समझ आई अब दो router को जब मुझे जोड़ना है और वो दोनों पास-पास रखे हैं रहो तो उसके लिए cable यूज़ होती है जिसे हम कहेंगे DCE DTE केबल दिखाते हैं आपको कौन सी केबल यूज़ हो यह आप केबल देख रहे हो एक तरफ लिखा है DTE और एक तरफ लिखा है DCE तुझा है तो नोट कर लिजे देटा टर्मिनेशन इक्विप्मेंट डी ती को क्या कहते हैं डेटा टर्मिनेशन इक्विप्मेंट एक राउटर लग जाएगा DTE साइड में और दूसरा को राउटर किससे कनेक्ट होता dei C2 data communication and data communication equipment भी कहते हैं data termination equipment और data elm ये वाला साइड यह a OP side होता है dc-e और ऑ्डीटीह जो हता है यह कस्तमर के एंड कस्तमर का राउटर इधर कनेक्ट होगा और आई-एसपी का राउटर इधर कनेक्ट है बात समझा गई तो इसको आप लिख लीजिए एक साइड में DTE किसे कहते हैं और DCE किसे कहते हैं समझा है राउटर टू राउटर कनेक्ट कराने के लिए एक साइड कस्तमर एंड हो जाएगा और दूसरी साइड पौन साइड होगा I.S.P.E. इन दोनों के बीच में क्लॉक चलती है जिसे हम कहते हैं clock synchronization तो वो क्या होती है एक digital clock चलती है एक साइट से दूसरी साइट चीक है और ये clock तभी synchronize होती है जब हम इस end पे एक clock rate define करते हैं तो जहाँ dc लिखा हुआ है उस end पे हमें clock rate डालने पड़ती है तो clock rate किदर डालने पड़ेगी जहाँ पे isp end होगा समझा है isp end पे हमेशा clock rate define करने पड़ेगी ठीक है इस cable का नाम क्या है ये वाली cable है इसका नाम है serial cable ये कौन से cable है serial cable और ये भी v35 cable ही है लेकिन ये router to router जोड़ने के लिए इसमें दोनों साइड आप देख सकते हो mail port है ठीक है बाद समझा गई ये वाली cable अलग है ये भी v35 cable है ये modern से router को जोड़ने के लिए है लेकिन router से router को जोड़ने के लिए कौन सी cable मैंने अभी बताई आपको ये वाली cable ठीक है router से router को जोड़ने के लिए डारेक्ट ठीक है या फिर आप इस तरह की cable भी यूज़ कर सकते हैं अगर आप smart serial ये cable यूज़ कर रहे हो तो इस तरह की cable यूज़ करोगे कर सकते हो ये देख रहे हैं आप 26 पिन की ये डी सी है और 26 पिन की ये डी टी है ठीक है बात समझ आ गई इससे पहले जो आपने देखी थे 40 पिन वाली थी ये 40 पिन वाली है ठीक है और ये जो भी आपने देखी ये कितने पिन की ये 26 पिन की चीक है बात समझ आ गए अब देखें ये राउटर टू राउटर इस तरह से करेक्ट होती है एक तरफ सीरियल लगा और ये आकर इधर लगते है इस राउटर से फिर आई के वल इधर लगती है इस तरह किसे से एक राउटर को दूसारे राउटर से हैं दूसरे से तीसरे को जोड़ सकती है आच हो यह कन्सोल के बला रही है और कि और यहां से देखो यह केबल आ रही है Ethernet के लेए लेन के लिए है रही है ठीक है बात समझ आई कि दूसरा डाइग्राम दिखते हैं कि इसमें आप देख रहो उपर एक राउटर लगा है इसमें देखो यह केबल लगी है है फिर आप यह देख रहैं है दोनों दो सीरियल फोर्ट को उस्टेतं एक यह औरzag ऊहरा है है меня तो आपको ट्रांस रिसीवर जो है वो कनवर्ड करता है किसको सीरियल टू इस इधनेट ठीक है ना तो ट्रांस रिसीवर बोर्ट होते हैं एक रैक और दिखाता है अब इस रैक में आप देख सकते हो देखें दो राउटर लगें यह फ्रंट है कशिया है यह स्वीच लगे में देखुए यह सबीस्को का स्वीच लगाऊ है 35-50 वर अटिक है अधि यह दूसरा तो इस लगावा यह दोनों राउटर 25 से तो आपको समझ आ गया होगा लीज लाइन कैसे कनेक्ट की जाती है ये लीज लाइन मोडम है ये लेज लाइन मोडम से एक वायर और यहां लखे हैं ठीक है इछिस तरिके से ये लीज लाइन को कनेक्ट की जाती है समझां मॉडम में इल जात्यको हिसे को यह समस्जात है समस्जान जात्य को म critically को मोडम में इस पू facetaming major प्रूल खैया है तो बताओ हमें कौन सी केबल यूज़ करनी पड़े लिए वी 35 मेल या फिमेल बताओ कियोंकि इदर फिमेल पोट है अगर आउटर में मेल पोट होता तो फिमेल केबल और फिमेल केबल है तो मेल कोट है ठीक है वह आप केबल उस हिसाब से चूज़ करोगी ठीक है यह देखो यह इस तरह का मॉड़म बात है तो इसमें भी आपकी कौन सी केबल लगएगी तो इस तरीके से देखो आपने यहां पर देखा राउटर के जो जो इंटरफेस होते है अब आप देख सकते हो इसमें देखो एक मॉडिल यह लगा है एक मॉडिल यह लगा है ठीक है समझा गई राउटर इथरनेट मॉडिल अब आपको इथरनेट मॉडिल दिखाते हैं हम देखो एथरनेट मॉडिल यह लोगा है यह आप देख रहे हो यह एथरनेट मॉट के है इसमें देखो हमारे पर कितने पॉर्ट मिलके हैं इसमें 16ES इसमें 16 इतरनेट नेट इन है यानि कि इसे स्विच की तरह काम कर सकता है राउटर के अंदर भी स्विच लग जाता है इसके लिए स्विच मॉड्यूल लाते हैं ठीक है तो इसको बोलते हैं एनम 16 एस यह 16 एस यह आपका इधरनेट मॉड्यूल है कौन से मॉड्यूल है इसी तरह से आपको दिखाते हैं गीगाविट मॉड्यूल कैसा हो यह यह सब गीगाविट यह गीगाविट पर पूर्ट है यह गीगाविट मॉड्यूल गीगाविट मॉड्यूल यह इसके गीगाविट पूर्ट है इसमें जीबी लिखा हो अगर दो पूर्ट है तो जीबी वन जीवीट या फिर अगर फाइबर है यह एक फाइबर है एक जीबी तो जीबी इस इस पर लिखा है यह निकी गीगाविट इथरनेट और इसमें फाइबर पूर्ट में फाइबर लगेगी ठीक है फाइबर पैच लगेगी और इसमें आपकी इथरनेट पैच लगेगी अगर्ण इसमें फाइबर पैच लगेगी तो यह सब आपके मॉडूल है जीबी आईसी मॉडूल है अभी आप यह देख रहे हो यह उससे उपर की कैटेगरी है इसे कहते हैं टैन गीगाविट इथरनेट मॉडूल है यह दो दो पूर्ट के आप जो देख रहे हैं यह पूरा पूरा इसके अंदर गया हुआ यह दि अन्ट गाया वह ठीक है तो यह इंटेग्रेटेट्ब सर्विसिस सिरीज रॉट्टर 1947 अन्ड सेयसरी रॉट्टर जिसके अन्दर सारे पोर्ट डीगाविट फॉट है और कैसे फॉट हैं गीगाविट से वह उपर हैं 10 170-बाले में 10 GB पर प्रिपोर्ट लेगे अठीक है वाद समझ आई यह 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 आउटर आप देख रहे हैं यह सब कोर सिरीज के देख रहे हैं अभी जो दिखाए इससे पहले भी कोर सिरीज का था और यह भी कोर सिरीज का ही राउटर यह को इस ने बड़े-बड़े आपको दिखा रहा हूं में कि यह सब कोर सिरीज अभी आपने जो देखे वह कैसे थे एक्सरीज के और यह है पोर सिरीज की जो राउटर होते हैं वह बड़े होते हैं तो राउटर को तीन काटेग्री में बाठा गया है तो इसलिए Cisco त्री लेयर आर्केटेक्टर को समझना जरूरी है तो देको हम यहां पर समझते हैं डाइग्राम के तूं के लेयर्स यह निकि नाटर जो हुए तीन तरह की लेयर्स से मिलकर बएंगा जियों क्या होता है जो हम लोग राउटर यूज करते हैं वो अलग लेयर के होता है अक्सूस लेयर के राउटर अलग होते हैं डिस्टिबुशिन लेयर के अलग होते हैं आपको तॉल्ट लेयर के अलग होते हैं को हमारे पास देखो सिसको के अंदर इस यह जो तीन लेयर होती है इसको बूलागा थैcoverих बेटा फ्लो है वो किस तरीके से हो रहा है और जो होती है इसका काम होता है प्रोवाइड बेंडवेड्ट तो डिस्टिबूशन लेयर एन एक्सेस तो यह क्या करता है बेंडवेड करता है और इस पीड प्रोवाइड करता है और नेटवर्क है एस फास्ट एस पॉसिवल जितना फास्ट हो सके उसके लिए हमारे और सीरीज के राउटर बहुत बड़े-बड़े राउटर होते हैं जैसे मैंने अभी आपको जो दिखाई राउटर कुछ आपके और कुछ आपके डिस्ट स्चीरीज का काम होता है यहाँ पर हाई स्प侍ड क्नेक्टुटी बना रहें थिके क्यला को अर्ण करता है राउटिंग ऑलिस्ट्रीट करना बेंडविट को आगे इस राम्स परेदाएं नेक्श से यह मैं जूँजर के बराइब मेंने डिस्ट्रीट कर देथे हैं और ऐस स यूजर अपने डेक्स्टॉप पर काम करते हैं उनको क्या है एक्सस लेयर स्रीज के जो राउटर होते हैं और स्विचिज होते हैं वहां से कनेक्ट्विटी मिलके काम करना परा है इस डाइग्राम को देखा यह आपका पूरा दिखा रहा है यह आपका टू टायर अगर्ण और यहां पर क्यांपस आर्किटेक्ट्चर एक कैंपस नेटवर्क है इसमें आप देख सकते हो हमारे पास यहां पर हैं तो हाइस पीड कनेक्शंस बनेगा और हाइसिपीड कनेक्शंस से आगे यह देख रहा है अब यह एक्ससरी के राउटर्स लगें और सोट यह तो स्विच यह आपका यह आपको और इस एंट पर फाइर वाल लगी या नो दो रूप का यह बीच यहां ब्योंड पाइर होता है है ठीक है एक और डाइग्राम देखें यह मल्टी नोड केंपस पूर है यह पूरा जो है यह पूर लेयर मिलके बनी है यह पूर लेयर अर्किटेक्ट्चर है केंपस नेटवर्क बनाए है तो उसमें आप देख रहे हो सारे जगह पे हाई-end स्रीज के स्विचिस लगे और उनको जोड़ने के लिए एक बैकबोन बनाए गई है यह बैकबोन कनेक्टिविटी जो होती है यह फुल मैश कनेक्टिविटी को दिखाती है इसमें आप देख रहे हो मैश बन गया पूरा मैश टॉपलाजी बताए थी ने आपको वह बनी है तो मुल्टिपल कनेक्शन बने विए अगर एक डाउन भी होगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है दूसरे से कनेक्शन बन सकता है तो यह आपका एंटर्प्राइज जो है कैंपस नेटवर्क आर्फिटेक्ट्चर है जो कंपनी में यूज होता है तो आपकी को लेयर हो गई इस्टिपूशन लेयर हो एक इतीन ही लेयर आपकी काम लात है ठीक है और इनी के साब से स्विचेश और आपके लिए जाते हैं अगर तो यह डाइग्राम आप बना लीजी इस तरह का ठीक है अगर यह अपने कॉपी में बना लेना होले ए डिस्टिपूशन लेयर एक्ससि लेयर पुसे आपको याद रहें यह किस तरह के से काम को हिए ठीके है यह तरी टार adjust unrequotर हुए ब्योंडेर काम करेंगी वह तुटाइर हो Garrett इसी तरह तो इसी तरह से हमारा नेटवर्क बनाया जाए है तो इस टेंपस नेटवर्क बनाने के लिए सारी चीज़ें की जाती है समझा गया हुए अब देखो जो राउटर्स हैं वो डिपैंड करते हैं आई यूएस के उपर राउटर्स के अंदर आई यूएस होता है यह निकि एक ऑपरेटिंग सिस्टम होता है जिसे हम कहते हैं आई ओ एस अब आजकल जो है जो राउटर्स आ रहे हैं वो आ रहे हैं सिस्को आई एसर राउटर्स कैसे आरे ना हो वो सिस्को आई एसर आई एसर जो होते हैं इंटिग्रेटर्स अर्विसेज राउटर कहते हैं इंटेग्रेटर्स आपके सिक्योर्टी को भी सपोर्ट करते हैं जैसे कि VPN बनाना फॉयर वाल यूज करना इसलिए जितने भी आपके इनमें सब सेक्योर्टी आप लगा सकते हैं तो इसकी देखो पूरी स्रीज है यह वन ताउजन स्रीज के सारे आपको दुखा रहे हैं कि दाइग्राम को लाता पता है कि यह देखों पत्चीसों स्रीज चप्वीसों स्रीज देख रहे हो यह बढ़ती जा रही है यह 1993 में पत्चीसों स्रीज आया था आउट्डेट हो गें 1998 में 2600 स्रीज आया पिर यहां पर देखो यहां से स्टार्ट हुआ ISR सिरीज इवैल्वेशन हुआ यहां पर इससे पहले इनमें सिक्योर्टी नहीं लगा सकते थे उसके बाद इसर राउटर स्टार्ट हो गए तो देखो ISR G1 फैमिली 1800 2800 3800 ठीक है तो यह आपके इंटेग स्टार्ट है और उसके बाद देखो ISR 445 ठीक है इसमें भी जो है आपका जो ओस है वो थोड़ा अपग्रेड हो गया 2013 में और चीज़ें इंटेग्रेट किल गई 2014 में और ज्यादा इंप्लिमेंट हुआ ठीक है यह 4000 स्रीज के राउटर आप देख रहें तो इस तरीके से दीरे-दीरे क्या है यह राउटर जो है थोड़े मॉडन होते जारे है ठीक है यह यह देखो यह 4000 स्रीज के सारे राउटर 4 3 2 1 4 3 3 1 4 3 5 1 4 4 4 3 5 1 4 4 4 5 1 इस तरीके से जो है डवलब होते हैं यह 4000 स्रीज के राउटर यही मैं अलग-अलग कैटेगरी बताई गई तो इस तरीके से यह इवल्व होते हैं ठीक है यह अब देखो 2014 तक मैंने बता दिया था उसके बाद देखो 2016 में देखो ISR 4221 रेप्लेसिंग 1921 को रिक्लेस कर दिया है और उसके बाद है को 2017 और 18 अब 1920 में और मोडल आ रहे हैं तो 4461 यह देखो तो आपने पैकेटर से डाउनलोड कर लिए मैंने बताया था आपको आप देने वाले तो आप आप देखेना में इसका कर लेंगी ठीक है कि इंटरफेस समझ में आ गए आप दुबारा से आपको बता देता हूं यह राउटर है यह देखो यह पावर कि आम चैनि एह पर करने के लिए यहाँ पर केबल लगे तो इसको निकालना से रहा है उसके लिए क्विंग स्लोट दिया वारत इसके लबा देखो यहां पे आप देख रहे हो किसी किसी में किसी में रिसेट करने का प्रेंग है और यहां पे और देखो है कि यज़िए ने किसी सिम्किन यज़िए रहते इसके बान नियार हो इसके बाद यहां पर संए एक पोट आप का सोल emphasis और और यह यह दो यह दो लंड झाल दी है है इसमें आप सिर्यलगा चाल्ट इस अब लगा सकते हैं इस अब लगा सकते हैं ठीक है अच्छ अब लग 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 राउटर की के टेक्रिय है यह इस तरह का दिखाई देख यह इसका फ्रंट है यह बैक है इसमें यही शारी चीज आगे एक कंसोल पोड दिया होगा बाकी दो इधनेट पोड दिया है और यह और यह सीडिल पोड दिया है यह भी सीडिल पोड दिया है यह सारे आप देख सकते हो अलग अलग कैटेगरी की दाउटर अब तो यह 4000 शरी तो यह सारे समझ में आ गया आई एसर और नौन आई आई एसर राउटर्स अब हम प्रकेट ट्रेसर पर चलते हैं और देखते हैं यहां पर राउटर्स को कैसे एड़ और दिलीट कर सकते हैं तो दिखो यहां पर आप आ गए देखो कोई भी राउटर आप उठा लिए और एक में दुसरी का राउटर लेका को क्लिक करेंगे देखो डिखाए देरा है इसको जूम-इन करोगे तो इह अब इसमें देखो यह तो इसका क्या है आवर्केवल है यह उण-अफ बटन है त अब देखो बटन अन्हें और हम इसके अंदर मॉडूल लगाना चाहते हैं खाली स्लोट पड़े हैं हम मॉडूल लगाना चाहते हैं देखो हमें यहां से WIC 1T मॉडूल लिया देखो और इसको उठाया और यहां भी लगानी कोशिस करेंगे क्या करें, चैन्नोट एड़ दा मॉडूल वन दा पावर इसनाँ लीजिए तो इसके लिए हम पावर अफ कर दिया हमने कार्ड को लगाएंगे कार्ड को उठाया और यहां रख दिया, ऐसे देख रहे हैं एक दूसरा मॉडिनाूर उठे हमगा कि की का डूसरा मॉडिल हमोंगा दूसरा हमें स्मार सीरेस्षान को बड़ा है और इसको ऐसे लगा देखे हम अब रॉटर हमारा बंके तैयार होगा है और जैसे राउटर को आन करेंगे इसकी कंजोल केबल से एक पोर्ट लगा है जिसको आपको डिस्प्ले कराना CLI पे क्लिक करते हैं राउटर बूट होना स्टार्ट है इसका और पूट नहीं दिखाई दे रहा है और देखो यहां लिखा रहा है सिस्टम जब करनाःती हो कोई लगाइस करना मतलब होते है और हम एंटर करेंगे आप देख्रेंगा आण दROंकर मोट में थे मिला मॉटर अक्रीक siya और यह चांद अरहां कि यह अमने कानसोल से ँषोच कि के मॉड़ नगे फर्स्ट म drawn डाफी आफ इसे बैसिक मुड गहते हैं कि यहां पर आप देखो इनेबल कमार्ड चलाओगे एंटर मार्ड यह वाला जो मोड आप देख रहे हो यह प्रिविलेज मोड होता है और इसके बाद हम यहां पर तर्मिनल लिखते हैं एंटर करते हैं यह वाला मोड होता है है उसका रावाड डौक लाउट्वार ग्लोल कंफीगूरेशन तो पहला मोड हो गया ॉसरा मोड हो गया कौन सा प्रिम्लेंज मोड और तीसरा मोड होगा इसका ग्लोल कंफीदेशन मोड तो इसमें ऑसलों रहती हैं वापस जाने के लिए है इसी तरह देखो दूसरा राउटर है इसमें मोड्य लगा सकते हो देखने यहां बड़ा है यहां नगा सकते हो और यहां चोटे-चोटे शब्सक्राइब कि विदुक्रा मोडूल लगाने के दिको यहांसे असे मोडूल टा है से लगा कि आधाना है तो ऐसे अटा स обязते लिग कि पूरा एक बड़ा मोडूल का इह दिखा थे मैंने आपको यह ज़िह अटाना है हिस्वाए दघे ऐक और इसदीए आपको दिखा रहा हूं एट वाल एट डिए और चैनल इसको अब इसमें चोटा साम एक और पोर्ट लगाना चाहते हैं यह यह लगा नहीं है और अगर इसमें कुछ नहीं लगाना है तो एक कवर लगा दीजिए हो गया राउटर तेयर इसे ओन कर दीजिए और सी एलाइप आ जाएगे देखो वापस से बूट करेगा इसको आप अलग अलग मॉडूल को पहले लगाना सीख लीजिए आज हम इतना ही करेंगे इसको किसी चीज़ को डिलीट करना है तो यहां पर देखो ऐसे प्रॉस कर दीजिए तो आज इतना ही कर दिए इसमें यह मैं आपको गेज दूँगा पैकेट ट्रसर का सेटप उसको इसको इंस्टॉल करके यूज कर लेगा समझा गया है तो यह सर्फ आज मैंने इंट्रो पार्ट बताया दो पिर कल हम इसको आगे डिटेल में करेंगे ठीक है लाज के लिए इतना करेंगे थैंक्यू